नेक्स्स कोश्चन देखिए नेक्स्स कोश्चन देविच है 14, 19, 116, 125, 116, and 16 इस देविच भी आपनों कोई ना कोई आजा पैटर्न फाइंड आउट करना है ओके एदे विच आपा देख रहे हैं कि 14 आपा मल्टिप्लाई करिए या 9 आपने कोल जो है उन्नी की में प्रापत हो रहे हैं यह देविच आपा प्लस 5 कर रहे हैं उन्नी तो बाद 116 जिड़ा है उसनों प्रापत करन लिए प्लस 5 नहीं हो पाएगा क्योंकि आपने कोल उन्नी ते 116 देविच बहुत जादा डिफ्रेंस है आपने इत्थे चीज नोट कर सकते हैं कि जो डिफ्रेंस है ना दोना सारी संख्यामा दे विच का वो बहुत ही आनीवन है आनीवन मीन्स कि बहुत ही जो है एक कॉंस्टन डिफ्रेंस नहीं आ रहे है इस तरह मतलब यह देविच कोई होड लॉजिक भी एप्लाई हो सकते है और एक्चल दे विच वरक संख्यामा ने चार, नौ, सोला, पच्ची, छत्वी होन इस तरह मतलब यह होया कि नेक्स संख्या की होनीच नेक्स कोशन देखिए इस तरह विच चार, बी, छे, ब्याली, अट, बहत्तर, तस, एंड सो और इस तरह विच आपा देख रहे हैं कि जे कर आपा त्यानल देखिए ता अपनी कोल आज जो नंबर एंसर्कल किते जा रहे हैं यह है अलग सीरीस होना रहे हैं और ए जड़ा बी, ब्याली, बहत्तर ने यह उन्हों अपा अलग सीरीस मन देखिए होन आप एदे विच एक लॉजिक और पैटर्न फॉलो करके देख है again, चार तो बाद 6 आ रहे है 6 तो बाध 8 आ रहे आठ तो बाध 10 आ रहे है Ted means कि आपने को लेति है eigen फार इस तो बाथ अप़ यह कै सकते हैं कि ब्याली की मेरी खेंसर्ढ इस तो बाथ आया करें महीं है चाहर दीनार बी आप नोग अपना परय्पत करों नतीुसर्ण कर नह छिके ऑतनु अगर आपा साते चार मुल्टिप्लाइए करिये तक कि आप न को 72 यह नहीं लेकिन आपने tęप नोधे चारे करिये तो आपने मेको बहतनी को बहतनी यह आ तक देख रहे हैं इते आपा देख रहे हैं कि पहला आपा पांच देनार मिल्टिप्लाई किता फिर आपा साथ नार किता फिर आपा नो नार किता इते और नमबर चल रहे हैं ठीक है means आपा एक ऐसा अग देया कि जिड़ा इवन नंबर हैगा है उस तो अगला नंबर जो है उस दे नारों multiply हो रहे है उस दे successor नार अग्यतर दे नार multiply हो रहे है तो it means 10 चिड़ा है किस दे नार multiply होना चाहिता है 9 तो बाद अगला और नंबर केड़ है या 10 दा अग्यतर केड़ा है 11 11 नों आपा 10 ते नार multiply कराएंगे तो आपा नों आंसर मलदा है 110 तो देखे कि या आंसर आपने कोल 110 है हांजी दे विच आपने कोल आंसर है गए चौता आंसर 110 तो इस ता आंसर हो गया 110 So we are finding here that कि कोई एक particular pattern नहीं है जो pattern आपा कोशन नंबर 3, 2 या 1 दे विच यूज किता ओ फोर्थ दे विच यूज नहीं होया या फिर second question दा pattern first, third and fourth तो different है तो यह कोई बहुत ही hard and fast pattern नहीं हुंदा यह pattern ही आपा लबणा हुंदा है यही आपनी mental ability दा test हुंदा है Now let's see आपा यह दे विच फिफ्ट question करण लगया 5, 28, 17, 126, dash and 344 इस दे विच फून की pattern होएगा जेकर इसनों आपा त्यानाल सोच दे है तापन यह दे विच एक pattern फॉलो हुंदा है वो pattern है आपा 1 दा cube प्लस 1, 2 आगया 2 दा square प्लस 1, that is 4 प्लस 1, 5 आगया आप आपा यह दे देख रहे हैं आपने कोल 5 स्टार्ट हो चुक्या है देन उसतों बाद 3 cube प्लस 1, that is 27 प्लस 1, 28 देन उसतों बाद अपने कोल 4 दा square प्लस 1, that is 16 प्लस 1, 17 उसतों बाद 5 cube प्लस 1, it becomes 125 प्लस 1, 126 and then 6 square प्लस 1, that is 36 प्लस 1, 37 देन 7 cube प्लस 1, it becomes 343 प्लस 1, 344 आपने कोल यह जड़ी है संख्यावा ने यही अपनी सीरीज है आप एथे देख रहे हैं इसते विच आपने कोल जड़ी है किया है यह दे विच आ रहे हैं 5, 28, 17, 126 and which dash and 344 आपना ज़ला आंसर है गावा ओ की होना चाहिए आपना आंसर होना चाहिए 37 सो यह आपना लॉजिक की में पता गिता हारे कोशन दे वास्ते आपनों ज़रूरी नहीं है कि यही लॉजिक यूज होए बट यह प्रैक्टिस दे ना समझ विचान्द है कि देखो आपने कोल यह 17 संख्या है 17 संख्या जो है ओहो आहे जी संख्या लबो जो 17 दे आसपास है और कोई पर्फेक्ट स्क्यार या फिर कोई पर्फेक्ट क्यूब है जिमे की 16 है 16 जड़ी है कि 17 तो एक वात है उसे पर कारणा तुसे यह देख रहे हो कि जो अपने कोल जो फाइव है फाइव 4 दे नेड़े है 4 की है 4 एक पर्फेक्ट स्क्वेर है 28 की है 27 दे नेड़े है 27 एक पर्फेक्ट क्यूब है पर्फेक्ट क्यूब की हो या किसे भी संख्या नो आप दे नाल ही तिन वार मल्टिप्लाई करन ते जो संख्या प्रापत हुन दी है उसनों आप उसका क्यूब करन जिमें कि 27 जो है वो हो 3 दा क्यूब है उसे पर कारणा 5 दा क्यूब की होएगा 5 नो 3 ताइम्स मल्टिप्लाई कर दो तो आंसर आ जाएगा अपने कोल 25 इंटो 5 that is 125 तो 125 की है अपने कोल 5 दा क्यूब है तो इतने आपकी पैटन फॉलो कर रहे हैं कि आपना संख्या नो वदा रहे हैं जो नाच्रल नंबर है उसनों आपका इंक्रीज कर रहे हैं और पहला आपका अल्टरनेट जो है क्यूब ले रहे हैं फिर उस तो बात स्क्वेर ले रहे हैं फिर पहला क्यूब लिता फिर स्क्वेर क्यूब स्क्वेर क्यूब स्क्वेर क्यूब स्क्वेर क्यूब इत मींस कि आपने कुल जो next संख्या इत्थे missing है 126 तो बात ओ अके में प्रापत हो रही है 6 स्केर प्लस 16 ता स्केर हो गया 36 और उदे विच एक एड करता ओ बन गया आपने कुल 37 सो आंसर जो है आपना बनेगा 37 डैट इस आंसर नमबर 3